Hey guys welcome back to Amplifier Connection. तो गाइस कैसे हो? और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि speaker के हिसाब से Amplifier कितनी वोट का होना चाहिए, या फिर Amplifier के हिसाब से जो speaker होते हैं हमारे वो कितनी वोट के होने चाहिए। क्योंकि जब भी आप कोई भी Amplifier यूज करते हो या speaker यूज करते हो Amplifier के साथ, तो प्रॉपर तरीके से मैचिंग आप नहीं कर पाते हो, जिसकी वजह से आपकी जो साउंड है वो अच्छी नहीं मिल पाती आपको जिस तरीके की आप साउंड चाहते हो। ठीक है, तो इसमें power की भी बात करेंगे, ओम की भी बात करेंगे और जो फ्रीक्वेंसियां हैं उनकी भी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे हम power की, कि एक Amplifier के हिसाब से कितनी power का speaker होना चाहिए और कितनी power का Amplifier आप speaker के हिसाब से यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे मान लो मेरे पास 200 वोट का Amplifier है, 200 प्लस 200 मान लो ये स्टीरियो Amplifier है, तो इसके साथ में जो speaker हैं वो किस तरीके के यूज करने चाहिए। ठीक है, तो इस power के हिसाब से speaker की जो power है वो कितनी होनी चाहिए। एक तो तरीका होता है कि जो Amplifier होता है, Amplifier की power के हिसाब से जो speaker की power है वो ज़्यादा होनी चाहिए। ठीक है, ये लोग सोचते हैं ताकि जो speaker है वो सेफ रहे, उड़े ना, जले ना कभी भी। ठीक है, और एक मैचिंग होती है कि जो Amplifier की power होती है उसकी power से 30% power कम होनी चाहिए speaker की। समझ रहे हो? यानी कि जो मान लो अपना Amplifier है, Amplifier की power मान लो अपनी 100 वोट है, ठीक है, मान के चलते हैं 100 वोट power है Amplifier की, तो जो speaker की power है वो 70 वोट होनी चाहिए। ठीक है, क्योंकि जब आप Amplifier को, Amplifier की power है उसको 70% पे लेके जाते हो तो वहां तक Amplifier सही चलता है और जो speaker है उसको भी power प्रॉपर तरीके से मिलेगी, तो दोनों ही सेफ रहेंगे और एक अच्छी परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, जिससे ना तो speaker गर्म होगा ना ही आपका Amplifier गर्म होगा, दोनों बिल्कुल सेफ चलेंगे। ठीक है, और एक होता है कि अ, वही सोचते हैं लोग कि मान लो कभी इधर उधर ज़्यादा घुमा दिया, जो कंट्रोलर है वो ज़्यादा घुमा दिया तो speaker उड़ जाएगा। ठीक है, हाँ ठीक है, मान लिया, लेकिन जैसे मान लो आप ज़्यादा power के speaker यूज करते हो, ठीक है, मान लो 100 वोट का Amplifier है तो उस पर 200-300 वोट तक भी लगा देते हैं लोग, और फिर सोचते ये हैं कि, कि इसको प्रॉपर मतलब फुल वॉल्यूम पे चलाएं। ठीक है, तो उस सिचुएशन में क्या होता है कि जो Amplifier है उसकी बिल्कुल जान निकलने को रहती है और वो जल्दी गर्म होने लगता है और जल्दी ख़राब हो सकता है। ठीक है, मतलब वो रिस्क पे चलता है, एक, एक तरीके से कह सकते हैं वो रिस्क पे चलता है। ठीक है, हालाँकि मान लो आप 100 वोट पे 200, 300, 400 वोट तक का स्पीकर लगाओगे वो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप उसको नॉर्मल चलाते हो ना बिल्कुल, जैसे 50-60% वॉल्यूम तक भी चलाते हो तो वो लगातार चलता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि पार्टी वार्टी होती है तो उसमें फुल वॉल्यूम करके लोग चलाने की कोशिश करते हैं, तो उसमें फिर Amplifier में दिक्कत होना स्टार्ट हो सकती है, ठीक है। तो इसलिए जो स्पीकर होते हैं वो Amplifier की पावर से थोड़े से कम होने चाहिए, कम वोट के होने चाहिए Amplifier की पावर से, ठीक है। एक तो चीज़ हो गई है। दूसरी चीज़ आपको ये भी पता होना चाहिए कि आपका जो Amplifier है वो कितने ओम का है, यानी कि 100 वोट का Amplifier है तो 100 वोट कितने ओम पे देता है, ये 4 ओम पे देता है, 8 ओम पे देता है। दूसरी चीज़ कि कितने ओम सपोर्ट करता है, ठीक है, यानी कि 4 ओम तक ही चलेगा या फिर 2 ओम पे भी चलेगा, क्योंकि जितना ओम घटाते जाओगे आप Amplifier की पावर बढ़ जाएगी, लेकिन जो पावर, पावर के साथ साथ जो हीटिंग है वो बढ़ जाती है Amplifier की, ठीक है। तो एक Amplifier मान लो 4 ओम सपोर्ट करता है तो उस पर अगर आप 2 ओम के स्पीकर लगाते हो तो Amplifier को उड़ने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। तो कई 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 बार तो ये भी होता है कि लोग पैरेलल कर करके कर करके 6-7 स्पीकर 8 स्पीकर तक लगा देते हैं, जिससे कि ओम का तो पता ही नहीं चलता कि माइनस में जा चुका होता है। तो उधर Amplifier की क्या दिक्कत रहती है भाई, Amplifier तो उड़ेगा ही उड़ेगा। तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि आपका जो Amplifier है वो कितने ओम का है, कितनी पावर का है, कितने ओम पे कितनी पावर देता है, ठीक है। और उसके साथ फ्रिक्वेंसियों की बात हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे कि किन फ्रिक्वेंसियों पे कौन सा स्पीकर यूज करना चाहिए, ठीक है, सबवूफर यूज करना चाहिए, वूफर यूज करना चाहिए या फिर सबवूफर यूज करना चाहिए। तो वो सारी चीज़ें हम अपनी अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को करो लाइक और जो नए बंदे हैं वो चैनल को कर लो सब्सक्राइब।